जय हिंद दोस्तों, मैं Vikash Bhardwaj एक बार फिर आप सभी का मेरे इस वीडियो में स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो एनालाइज कर रहे हैं हम लोग, उसका यह दूसरा पार्ट है। इसमें हम लोग आज RPF act 1957 जो कि ले, लेटेस्ट अमेंडमेंट 2003 में हुआ है, उससे संबंधित सवालों को देखेंगे कि किस प्रकार के सवाल इस एक्ट से पूछे जा रहे हैं और किस प्रकार से हम उसके लिए तैयार रहें और कैसे मॉडिफाई करके भी सवाल आपके लिए पूछा जा सकता है। इस वीडियो से आप एक ऑब्लिक दो मार्क आपके आने हैं, मतलब RPF act से एक सवाल तो फिक्स है, बोनस में आपको मैं कहता हूं कि अगर दो आ गए तो वो एक बोनस है। और जो भी लोग इस तरह से तैयारी करेंगे कि उनको यह पता रहे कि यहाँ से सवाल आने ही आने हैं और इसको गलत नहीं करना है, क्योंकि ये सब ऐसा एक्ट है जिसमें कि सारे लोग प्रिपेयर होंगे, चाहे वो बिगनर हों चाहे वो पहले से तैयारी कर रहे हों, तो all are prepared in this act, ताकि वो आसानी से जो है इस एग्ज़ाम में अपने नंबर को सुनिश्चित कर लें। तो इसलिए याद रखिए एक थंब रूल कि जो सवाल सबको आता है, अगर वो आप गलत कर रहे हैं तो आप कंपटीशन से बाहर हो रहे हैं। हाँ, जो सवाल सबको आ रहा है वो आप भी हल कर ले रहे हैं तो मतलब कि आप कंपटीशन में बने हुए हैं। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ही ये सेक्शनल वाइज सीरीज़ मैंने शुरू किया है, ताकि आप जो प्रिपेयर कर चुके हैं उस प्रिपरेशन में चार चांद लग जाए। चलिए देखते हैं RPF act से जो सवाल पूछा गया था। पहला सवाल है, under which section of RPF act 1957 officer and member of the force are to be considered always on duty. पिछले वीडियो में कमेंट हुआ था कि हिंदी में भी सर सवाल रखिए, तो इसलिए हिंदी कर दिया गया है। तो आरपीएफ अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन की किस धारा के तहत अधिकारियों और बल के सदस्यों को हमेशा ड्यूटी पर माना जाता है? आपके लिए ऑप्शंस थे सेक्शन 15, सेक्शन 16, सेक्शन 13, सेक्शन 14। फिर मैं यहाँ हिदायत दूंगा और सलाह भी दूंगा कि अगर आप सवाल जान भी रहे हैं तो भी आप चारों ऑप्शन पढ़िएगा, नहीं तो सवाल के गलत होने की संभावना बनी रहती है। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, सेक्शन 15 में ये बताया गया है कि मेंबर ऑफ the force जो है वो हमेशा ड्यूटी पर हैं, चौबीसों घंटे ड्यूटी पर माने जाते हैं। अब जो ये 15 तो हमने जान लिया, साथ ही साथ आप 16, 13 और 14 इसको भी एनालाइज करिए, यहाँ से भी सवाल आपको दिख सकते हैं। यानी कि 15 पूछ लिया तो मैं भी आपको इस 16, 13, 14 में से सवाल दिख सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि आरपीएफ L D C dot com जो वेबसाइट है उस पर आप विजिट करते रहिए। वहाँ राजभाषा के जो भी क्वेश्चन दिए हुए हैं वहाँ से आपका 10 नंबर जो है पूरी तरीके से फिक्स हो जाएगा। आप उसे बार बार देखिए, उसमें जो इम्पोर्टेंट लगे आप नोट्स बना लीजिए। तो इस तरीके से आप राजभाषा में 10 नंबर सिक्योर कर लेंगे। आप उस मैं इसलिए बार बार यह आपको याद दिला रहा हूँ क्योंकि राजभाषा के वीडियो में आपको थोड़ी लेट लाऊंगा ताकि आप जो है वहाँ से प्रिपेयर हो जाएं और आपको पता चल जाए कि सवाल वहाँ से आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। चलिए देखते हैं दूसरा सवाल पूछा गया। जो दूसरा सवाल था, under which section of RPF act duties of member of the force were prescribed. बहुत ही बेसिक सा सवाल है और सबको जानना आवश्यक भी है अगर आप आरपीएफ में कार्य कर रहे हैं तो। आरपीएफ अधिनियम की किस धारा के तहत बल के सदस्यों के कर्तव्यों को निर्धारित किया गया है? आपके लिए ऑप्शंस थे सेक्शन 6, सेक्शन 8, सेक्शन 11 और सेक्शन 13। सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। तो सी तो हमने जान लिया, सेक्शन 11 में जो है duties of member of the force के बारे में प्रिस्क्राइब किया गया है। साथ ही साथ हम सेक्शन 6 को देख लेंगे, सेक्शन 8 को देख लेंगे, सेक्शन 13 को देख लेंगे। सेक्शन 8 बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मेरी तरफ से वीवीआई लगाइए, आपको आपके एग्जाम में आ सकता है। सेक्शन 8 कमेंट करके बताइएगा कि आरपीएफ एक्ट का सेक्शन 8 क्या कहता है। चलेंगे अगले सवाल पर। अगला जो सवाल आया था वो था officer and member of the force are deemed to be railway servant as per section dash of RPF act. बल के अधिकारियों और सदस्यों को आरपीएफ अधिनियम की किस धारा के तहत या अनुसार रेल सेवक माना गया है? आपके लिए ऑप्शंस थे सेक्शन 9, सेक्शन 10, सेक्शन 8 या सेक्शन 11। तो ये भी बहुत ही हरफनमौला सवाल है। ऑप्शन नंबर बी सेक्शन 10 में इसे बताया गया है और सेक्शन 11 में अपना duties of the member of the force के बारे में बताया गया है। तो फिर देखिए यहाँ पर भी आपको 8 दिख रहा है, इंपॉर्टेंट जरूर लगाइएगा। 9 भी इंपॉर्टेंट है, 17 भी इंपॉर्टेंट है। तो 9 और 17 में से आपको एक पूछा जा सकता है, 9 या 17। अगर 9 पूछ दिया तो 17 नहीं और 17 पूछ दिया तो 9 नहीं। इस प्रकार से ये भी आप मेरी तरफ से V V I R P F act में रख लीजिए। चलिए देखते हैं अगला सवाल जो पूछा गया था। अगला सवाल पूछा गया, passenger area is defined in which section of RPF act 1957। जो आरपीएफ अधिनियम की धारा सॉरी 1957 की किस धारा में यात्री परिसर को परिसा-, यात्री क्षेत्र या यात्री परिसर को परिभाषित किया गया। तो डेफिनेशन से भी सवाल पूछे जा रहे हैं। ऑप्शंस है two B A, two C A, two C B या टू बी बी। तो आपको ये चारों पता होने चाहिए। अगर आपको चारों पता है तो इसका मतलब कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी है और मैं आशा करता हूँ कि मेरे जितने भी व्यूअर हैं उन सभी को ये पता होगा। All सभी जो है सभी मेंबर ये जान रहे होंगे। और इसका सही उत्तर दोस्तों option number C, two C B में पैसेंजर एरिया है, वहीं टू सी ए में पैसेंजर के बारे में बताया गया है। आइएगा तो टू बी बी में आपको अगला सवाल इधर ही है, इससे डेफिनेशन से, इसलिए मैं नहीं बताऊंगा। और टू बी ए में आपको पता होना चाहिए कि क्या परिभाषित किया गया है। चलिए देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल जो पूछा गया है, if any enrolled member of the force is found guilty of cowardice he shall be punished under section of RPF act. मतलब जो कायरता का दोषी पाया गया है तो उसे आरपीएफ अधिनियम की किस धारा के तहत दोषी है? तो ऑप्शंस आपके लिए है सेक्शन 12, सेक्शन 16, सेक्शन 17 या सेक्शन 9। तो देखिए जहां पर भी आपको इस तरह के सवाल होंगे वहां ऑप्शन में आपको 9 और 17 दोनों दिखेंगे, कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों को ध्यान से देख लीजिएगा। इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सेक्शन 17 में कायरता की दोषी के बारे में बताया गया है। चलिए आगे देखते हैं। अगला जो सवाल पूछा गया है वो है फोर्स कस्टडी, इसलिए मैंने आपको पीछे नहीं बताया था। Force custody is defined in which section of RPF act. बल अभिरक्षा जो है आरपीएफ अधिनियम की किस धारा में परिभाषित की गई है? तो ऑप्शंस हैं two B A, two B B, two C B या टू ए में। तो बहुत ही आसान है इसका, टू बी बी जो है इसका उत्तर होगा टू बी बी। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि आरपीएफ एक्ट से किस प्रकार के सवाल पूछे जा रहे हैं। और आरपीएफ एक्ट का जो मेरा प्लेलिस्ट है उस प्लेलिस्ट को आप ज़रूर विजिट कर लीजिएगा। प्लेलिस्ट वाइज देखने से क्या होगा कि आपको आसानी से समझ में आ जाएगा और एक बार में आप एक एक्ट को रिवाइज कर पाएंगे। आपसे ये भी अनुरोध है कि अगर आपको यह लग रहा है कि बार बार वीडियो कैसे रिवाइज करें तो आप उसे डेढ़ गुना करके देख सकते हैं, वन पॉइंट फाइव एक्स करके देख सकते हैं, ताकि जो है आसानी से कम समय में रिवीजन हो जाए। सारे वीडियोज़ अच्छे बने हुए हैं और आशा करता हूं कि आपके लिए मददगार साबित हो रहे होंगे। चलिए अगला जो सवाल पूछा गया था वो था in which section of RPF act the power to arrest without warrant is given. RPF अधिनियम की किस धारा में बिना वारंट की गिरफ्तारी की शक्ति दी गई, दी जाती है या दी गई है? तो आपके लिए ऑप्शंस हैं सेक्शन 12, सेक्शन 3, सेक्शन 11 और सेक्शन 17। तो इसको अगर हम एलिमिनेशन मेथड से बना लें, मान लीजिए आप जो है 12 और 13 में जो है कंफ्यूज हो गए कि 12 में जो है बिना वारंट गिरफ्तारी है और 13 में जो है सर्च के बारे में बताया गया है, तो इसमें अगर आप कंफ्यूज हो गए तो आप इसे एलिमिनेशन मेथड से कैसे बनाएंगे? तो एलिमिनेशन मेथड में आप आइए तो 17 आपको पता है कवर्डनेस, 11 में बल सदस्यों का कर्तव्य है, सेक्शन 3 में क्या है, सेक्शन 3 में बताया गया है बल के गठन के बारे में, तो बचा क्या हमारा सेक्शन 12, तो यहाँ पर आप ऑप्शन नंबर ए निकाल सकते हैं। चलिए आइए देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है under which section of RPF act the officer of the force and the enrolled member of the force are considered as railway servant. RPF अधिनियम की किस धारा के तहत बल अधिकारी और बल के नामांकित सदस्य रेलवे सेवक माने जाते हैं? दोबारा ये सवाल पूछा गया है, बहुत ही आसान इसका जवाब है सेक्शन 10 इसका ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा।
एक बात और, जो भी ज्वाइन कर लिए हैं मेंबर और अगर वो वीडियोस नहीं देख पा रहे हैं, उनको परेशानी हो रही है, तो मैं आप लोगों से अनुरोध करूंगा कि मेरे टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ जाएं और जितने भी मैंने अभी तक ज्वाइन मेंबर्स के लिए वीडियो बनाए हैं उन सारे वीडियोस का लिंक मैं वहां पर आपको पेस्ट कर दूंगा एक मैसेज के साथ कि ये सारे ज्वाइन मेंबर्स के लिए हैं। लमसम 40 प्लस वीडियोस आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं ज्वाइन मेंबर के लिए। आप उस सारे वीडियो को देखिए, उसे नोट्स बना लीजिए ताकि आपको बार-बार जो है ज्वाइन करने की भी ज़रूरत ना पड़े। एक बार ज्वाइन करिए, मेरा यह मकसद है, एक बार ज्वाइन करिए और आप अच्छे से उसका नोट्स बना लीजिए और आप नोट्स को रिवाइज़ करिए, काफ़ी आसानी से आप तैयारी कर लेंगे। चलिए देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल आपके लिए है, protection of any act done by member of the force in discharge of his duty is given under which section of RPF act. बल के सदस्य द्वारा अपने कर्तव्यों के निर्वहन में किए गए किसी भी कृत्य का संरक्षण आरपीएफ अधिनियम की किस धारा के तहत किया जाता है? तो बल सदस्यों के लिए संरक्षण क्या ये सेक्शन 9, सेक्शन 20, सेक्शन 21 या सेक्शन 12 किसमें बताया गया है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, सेक्शन 20 में इसके बारे में बताया गया है। अब आप यहाँ तक वीडियो देख लिए हैं तो एक मैं यहाँ पर गोल्डन रूल आपको दे रहा हूँ। गोल्डन रूल क्या कि बहुत कम धाराएं हैं, 21 ही धारा है इसमें, तो जितनी धाराओं से सवाल पूछ लिया गया है वो तो आप यहाँ देख ले रहे हैं। जितनी धाराओं, धाराएं ऑप्शन में है जिससे सवाल नहीं आए हैं पहले उसे वीवीआई करिए और बाकी रेस्ट ऑफ द रेस्ट को आप देख लीजिए, आप आरपीएफ एक्ट के सारे सवाल हल कर लेंगे और मुझे आशा है कि आप इसे आसानी से कर भी लेंगे। तो इस तरीके से जो है हम लोग ने इतने सवालों को देखा। अब देखते हैं जो अगला सवाल है। अगला सवाल आपके लिए है, officers and member of the force to be considered always on duty and liable to be employed in any part of railways is given under which section of RPF act. फिर से ये पूछा गया सवाल कि आप हमेशा 24 घंटे ड्यूटी पर माने जाते हैं, किस धारा में बताया गया है? क्या ये सेक्शन 3, सेक्शन 9, सेक्शन 15 या सेक्शन 13 में है? तो सेक्शन 15 इसका सही उत्तर होगा। तो इस तरीके से हम लोगों ने RPF ACT का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखा। तो इससे आपको एक अंदाज़ा लग गया होगा कि हम किस तरीके से, किस राह पर किस तरीके के सवाल पूछे जा रहे हैं। ज़्यादा आप हेक्टिक ना बनाएं, चीज़ों को सरल रखें, क्योंकि जितना सरल आप रखेंगे उतना सरल आपके लिए एग्जामिनेशन हो जाएगा और जितना ही आप उसे क्लिष्ट और कठिन बनाते जाएंगे उतना ही कठिन आपके लिए एग्जाम होता जाएगा। चलिए तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं समाप्त करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के बीच जिसे इसकी ज़रूरत है। साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करिए ताकि सारे वीडियोस जो इम्पोर्टेंट हैं इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप जीत की दौड़ में सबसे आगे रहें। And at last, thanks for watching this video.